हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। तो आज की जो रीडिंग है यह हम करने वाले हैं कि आपके जो पार्टनर हैं आज शाम वो किससे और क्या बातें कर रहे थे, ठीक है। रीडिंग का टॉपिक यही है। ध्यान रखिएगा कि ये रीडिंग एक जनरल रीडिंग है, कलेक्टिव रीडिंग है, इस बात का पूरा ख्याल रखना है आपको। और रीडिंग जिनके साथ भी resonate करती है, आप लोग चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, वीडियो को लाइक ज़रूर करना। चलिए हम करते हैं रीडिंग को स्टार्ट। देखते हैं कि आपके जो पार्टनर हैं, ठीक है, उनके दिल में आ, या फिर क्या था और वो किससे क्या बातें कर रहे थे, ठीक है। रीडिंग का टॉपिक यही है। ध्यान रखिएगा कि ये रीडिंग एक जनरल रीडिंग ही है और कलेक्टिव है। सो इस बात का पूरा ख्याल रखना है आप सबको, जितने भी मेरे व्यूवर्स हैं। और स्लॉट नंबर फाइव की बुकिंग आज से स्टार्ट है। अगर आप रेमेडी एंड रिचुअल्स करवाना चाहते हैं, थर्ड पार्टी को अपनी लाइफ से निकालना चाहते हैं, या आप मैरिड लाइफ में अपनी खुश रहना चाहते हैं, या आप जिस पर्सन से मैरिज करना चाहते हैं, ठीक है, उससे मैरिज हो जाए आपकी, ऐसा कुछ चाहते हैं, तो आप स्लॉट नंबर फाइव में बुकिंग कंफर्म करवा सकते हैं। स्लॉट नंबर फाइव की बुकिंग होनी स्टार्ट हो गई है, तो आप लोग बुकिंग फटाफट करके करवा लीजिए, नहीं तो कब बुकिंग यहाँ पे ख़त्म हो जाएगी, कब हम लोग ओवरलोड होने के कारण से, जैसे कि स्लॉट नंबर फोर में ओवरलोडेड होने के कारण से हम लोगों ने बुकिंग दो दिन पहले बंद कर दी थी। सो स्लॉट नंबर फाइव की बुकिंग आज से स्टार्ट है। वीकेंड पे होता है बुकिंग, तो आप लोग जो है बुकिंग करना स्टार्ट कर दीजिए आज से। और uh, ये तीन से चार दिन चलेगा, फिर हो सकता है कि ओवरलोड होने के कारण से फिर से इसको दो से तीन दिन पहले ही ब्लॉक कर दिया जाए, यानी कि uh, रोक दिया जाए, है ना। तो इससे पहले कि स्लॉट्स फुल हो जाए, इससे पहले आप अपनी बुकिंग कंफर्म करवा लीजिए, ठीक है। रिज़ल्ट की गारंटी है, रिज़ल्ट हम लोग दे रहे हैं और रिज़ल्ट हम लोग देंगे, ठीक है। जब तक आपको रिज़ल्ट ना मिल जाए तब तक हम लोग आपका साथ नहीं छोड़ने वाले हैं, ठीक। सो चलिए करते हैं रीडिंग को स्टार्ट। देखते हैं कि आप शाम आपके जो पार्टनर हैं वो किससे और क्या बातें कर रहे थे आपके बारे में, ठीक है। सो स्टार्ट करते हैं। फोकस कीजिएगा आप अपने आप के ऊपर, अपने पर्सन के ऊपर और अपने लाइफ के ऊपर, ताकि जो भी एनर्जी आए, है ना, आप उसको अच्छे तरीके से रीड कर पाएँ। चलिए गाइड करें angels, universe and sisters. Okay, ओके, देखते हैं कि आज शाम वो किससे और क्या बातें कर रहे थे आपके बारे में। Okay, bottom of the deck, ten of pentacles, bottom of the deck. Okay, so family बनाने की बातें होती हुई दिखाई दे रही हैं। ऐसा दिख रहा है जैसे कि फैमिली से रिलेटेड बातें हो रही हैं, फैमिली बनाने के बारे में बातें हो रही हैं, ठीक है। ज़्यादा चांसेस हैं फैमिली को बनाने के बारे में वही बातें हो रही हैं, क्योंकि यहाँ पे दिख रहा है कि फैमिली जो है एक तरीके से जो होता है ना कि फैमिली काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है, हर किसी के लिए इंपॉर्टेंट होती है, वैसे ही आपके पार्टनर की भी लाइफ में फैमिली काफ़ी इंपॉर्टेंट है और आपके पर्सन आपके साथ फैमिली बनाने के बारे में बातें करते हुए दिखाई दे रहे हैं। मुझे ऐसा दिख रहा है जैसे कि इस पर्सन को भी काफ़ी इंटरेस्ट है आपके साथ कि फैमिली बने, काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट मुझे आता हुआ दिख रहा है इस पर्सन के एनर्जी के अनुसार से। ये पर्सन जो है ना आपको किसी भी कीमत पे अभी फ़िलहाल तो खोना नहीं चाहते हैं, ठीक है। और ये पर्सन बातें कर रहे हैं कि आपके साथ जो हसीन ख्वाब देखे हैं फैमिली से रिलेटेड, फैमिली के सपने देखे हैं, वो ख्वाब टूटे ना, और आप दोनों का प्यार, आप दोनों के बीच का प्यार, आप दोनों का के बीच का इमोशंस है ना, ये कंटिन्यू रहे, आप दोनों कभी एक दूसरे से अलग ना हो, आप दोनों एक दूसरे के बहुत क्लोज आएँ, है ना। ये पर्सन बातें करते हुए दिखाई दे रहे हैं। चलिए ये कार्ड्स देखते हैं, उसके बाद में और अच्छे तरीके से आपके सामने मैं अपने जो भी कार्ड्स आएंगे उनके बोल को मैं रखूँगी आपके सामने। चैरियट की एनर्जी है, okay, strength, okay, ten of wands, eight of cups, okay, page of cups, five of pentacles, ten of cups, three of pentacles, ace of wands, eight of pentacles. यह है मेरे पास मून की एनर्जी, ठीक है। सो यहाँ पे मैं ये देख पा रही हूँ आपके कार्ड्स में कि आपके जो पार्टनर हैं, देखिए क्लियर दिख रहा है कि आपके पार्टनर बातें करते हुए दिख रहे हैं। इस रिलेशनशिप में जितनी भी ज़्यादा प्रॉब्लम्स आ रही हैं, जितने ऑब्स्टिकल्स आ रहे हैं, जितनी ज़्यादा चीज़ें ख़राब हो रही हैं, ठीक है, इसके बारे में आपके पार्टनर क्लियर दिख रहा है, बातें करते हुए दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। आप दोनों के बारे में आपके जो पार्टनर हैं, एक तरीके की एनर्जी ऐसी दिखाई दे रही है जहाँ पे आप दोनों के रिलेशनशिप में कोई थर्ड पार्टी आ चुका है, ठीक है। ये पर्सन बातें कर रहे हैं कि यार मैं इस रिश्ते में आ रही परेशानियों की वजह से एकदम से परेशान हूँ, एकदम से मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि मैं क्या करना चाहता हूँ और मेरी लाइफ में हो क्या रहा है, क्योंकि एक तरफ से थर्ड पार्टी है और थर्ड पार्टी की वजह से जो प्रॉब्लम्स आ रही हैं ना, वो मेरी लाइफ को काफ़ी ज़्यादा बर्बाद कर रही है, काफ़ी ज़्यादा बर्बाद। ऐसा दिख रहा है जैसे कि मैं अपनी खुशियों को एंजॉय नहीं कर पा रहा हूँ, मैं अपनी खुशियों को देख नहीं पा रहा हूँ क्योंकि थर्ड पार्टी है। मेरी चाहत तो थी उसके साथ फैमिली बनाने की, मेरी चाहत थी उसके साथ बहुत ही प्यारी सी एनर्जी के साथ बहुत ही प्यारी सी शुरुआत करते हैं हम दोनों एक दूसरे के साथ रहते, हम दोनों एक दूसरे को अप्रिसिएट करते, हम दोनों एक दूसरे के लिए जीते मरते। बहुत ज़्यादा मेरे दिल में उसके लिए फीलिंग्स, मेरे दिल में उसके लिए इमोशंस थे। मैं अपने दिल से चाहता हूँ कि उसके लिए जो मैं फ़ील करता हूँ वो मैं उसको बताऊँ, बट पता नहीं क्यों मैं अपने मन के बातों पे अडिग नहीं रह रहा हूँ। मैं अपने मन की बातों को छुपाने लगा हूँ, मैं अपने मन को तसल्ली नहीं दे पा रहा हूँ। मुझे ऐसा लग रहा है जैसे कि नहीं, शायद तू गलत कर रहा है, शायद कुछ चीज़ें गलत हो रही हैं तेरे साथ, शायद कुछ बातें गलत हो रही हैं तेरे साथ, शायद जो है ना तू ही गलत है। ऐसा मुझे फ़ील हो रहा है ना कि शायद मैं ही गलत हूँ, मेरे, मेरे जो सिचुएशन है वही गलत है, ठीक है। मुझे ऐसा फ़ील हो रहा है। मुझे ऐसा लगता है ना जैसे कि मैं अपने आप को ही जो है मैं अपने आप को ही तकलीफ़ दूँ, मैं अपने आप को ही दर्द दूँ, मैं अपने आप को ही एक दर्द से, अपने आप को ही एक तकलीफ़ से जब निकाल रहा हूँ ना, तो मुझे कहीं ना कहीं वो तकलीफ़ें नज़र आ रही हैं, वो दर्द नज़र आ रहा है। ऐसा दिख रहा है जैसे कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में एक स्पेशली मुझे ऐसा लग रहा है कि कोई एक बहुत ज़्यादा एफर्ट डाल रहा है। तो यहाँ पे यही ये पर्सन कह रहे हैं कि यार मैं एफर्ट डालने के बारे में सोच भी रहा हूँ, मैं कुछ करने के बारे में सोच भी रहा हूँ ना, तो थर्ड पार्टी का ख्याल आ रहा है, थर्ड पार्टी की बातें आ रही हैं, थर्ड पार्टी, देखो थर्ड पार्टी को मैं चाहता तो नहीं हूँ कि आ, वो मेरी लाइफ में आए या थर्ड पार्टी की वजह से हम दोनों की लाइफ इस तरीके से हो, है ना। तुम भी जानते हो कि किसी की भी रिलेशनशिप में अगर थर्ड पार्टी आए तो वो उसे पसंद नहीं करेगा, ठीक। मैं भी पसंद नहीं करता हूँ, रियलिटी है ये, मैं पसंद बिल्कुल भी नहीं करता हूँ उसे और ना ही करूँगा कभी। मुझे लगता है कि मैं अपने आप को, अपने लाइफ को नहीं सरवाइव कर पाऊँगा, मैं नहीं कर पाऊँगा कुछ। मैं इतना ज़्यादा अपने आप के साथ रिलेशन में, मतलब कभी भी मैंने सोचा नहीं था कि इतना ज़्यादा मैं कभी डीपली किसी के साथ इन्वॉल्व होऊंगा और मुझे ये सारी चीज़ें बर्दाश्त करनी पड़ेंगी। मुझे बहुत ज़्यादा तकलीफ़ हो रही है, मुझे बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है। मैं मैं बहुत ज़्यादा अंदर से जो है ना चिढ़ गया हूँ, ठीक है। आ, मुझे बहुत ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा तकलीफ़ हो रही है, ठीक है। मुझे ऐसा दिख रहा है जैसे कि आ, जैसे कि मैं अपनी ज़िंदगी जो है ना मैं भूल चुका हूँ, ठीक है। मेरे अंदर जो है ना आ, मेरे अंदर वो पेशेंस लेवल ख़त्म हो गया है। चीज़ों को बर्दाश्त करते करते मैं नहीं हैंडल कर पा रहा हूँ। मैं, मेरी लाइफ की सबसे बड़ी गलती लगता है ना कि मैंने कर दिया है कि मैंने उसके साथ रिलेशनशिप तोड़ दिया है, ठीक है। मैंने उसके साथ रिलेशनशिप तोड़ दिया है और उसके साथ ना करके, ये मेरी सबसे बड़ी भूल है। और बड़ी भूल इसलिए भी है क्योंकि कहीं ना कहीं मैं उससे जो प्यार करता हूँ ना, ये आउट ऑफ माइंड है, ठीक है। मैं भुला नहीं पा रहा उसे। मैं कितना भी अपने आप को आ, करने की कोशिश कर रहा हूँ, मैं अपने आप को आ, जीने की कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन नहीं हो पा रहा है मेरे से, ठीक। मैं अपने आप को, लाइफ को नहीं इंजॉय कर पा रहा हूँ फ़िलहाल। मैं अपने तकलीफ़ों के साथ मैनेज कर रहा हूँ ख़ुद को, मैं अपने आप को मैनेज कर रहा हूँ। मैं नहीं चाहता कि आ, कुछ ऐसा हो, कुछ ऐसी फीलिंग्स या कुछ ऐसे इमोशंस जुड़े जो कि मेरे लिए भी ख़तरनाक हो और उसके लिए भी ख़तरनाक हो। मुझे जो चाहिए वो क्लियर चाहिए, ठीक है। मुझे जो भी चाहिए वो क्लैरिटी के साथ चाहिए। मुझे ऐसा भी नहीं है कि मुझे उसकी ज़िंदगी बर्बाद करनी है, उसके ज़िंदगी में ज़बरदस्ती इन्वॉल्व होना है, मुझे ऐसा नहीं चाहिए। मुझे चाहिए कि ठीक है, हम दोनों एक दूसरे के साथ रहें, एक दूसरे के पास रहें, एक दूसरे को जितना जितना हो सके उतना टाइम दे और एक दूसरे को बहुत अच्छे तरीके से समझें, ठीक। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि बहुत सारे लोग, बहुत सारे लोग इस रिश्ते को तोड़ने में लगे हुए हैं। बहुत सारे लोग नहीं चाहते हैं कि ये रिश्ता जो है, ये रिश्ता जो है आगे बढ़े। लेकिन क्या होता है ना कि पता नहीं क्यों लोग मैनेज करने के लिए तैयार नहीं हैं, पता नहीं क्यों मैं भी खुद मैनेज करने को तैयार नहीं था, नहीं थी, क्यों पता नहीं। लेकिन अब अब लग रहा है कि नहीं, अब मैनेज कर लेना चाहिए, अब अब मैनेज करके ही आगे बढ़ना चाहिए। ठीक है, चलिए देखते हैं कि इनके जो दोस्त हैं, ठीक है, वो क्या कह रहा चाहते हैं, ठीक है, इनके बारे में, आपके पर्सन के बारे में। Seven of cups, page of pentacles, okay, the wheel of fortune, okay, यहाँ है मेरे पास knight of wands, okay. So इनके दोस्त ने इनको क्लियर बोला है कि देखो तुम कंफ्यूजन में मत रहो, ठीक है, कंफ्यूजिंग एनर्जी में तुम रहकर अपनी लाइफ को जो है बर्बाद करोगे और मैं जो है तुम्हें ये तुम्हें ये करने नहीं दूंगा। मैं तुमसे बस इतना चाहता हूँ, मैं तुमसे बस इतना चाहता हूँ कि देखो तुम एक क्लियर आंसर निकालो अपने दिल से, अपने मन से, क्लैरिटी के साथ आंसर निकालो और जो तुम्हें हो सकता है, जो तुम कर सकते हो, है ना, वो कोई नहीं कर सकता है, ठीक। मुझे यहाँ पे आ, मैं तुमसे यही कहूँगा कि देखो कंफ्यूजन में रह कर के रिलेशनशिप सिर्फ ख़राब होता है, अच्छा नहीं होता है कभी भी, ठीक है, कभी भी अच्छा नहीं होता है। और मैं सिर्फ तुमसे यही एक्सपेक्ट करता हूँ कि तुम आ, तुम सही तरीके से जो भी करोगे सही होगा और तुम लाइफ के लिए एक सही डिसीज़न लो। मुझे भी खुशी होगी कि तुम अपनी लाइफ में जो भी चीज़ें चल रही हैं काफ़ी ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा टाइम से तुम झेल रहे हो, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा टाइम से जो है ना, काफ़ी ज़्यादा, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा तुम रुक गए हो अपनी लाइफ में। मुझे लगता है कि तुम खुश नहीं हो और खुश हो कर के भी तुम अपने आप में एक अलग से ही एनर्जी में हो। मुझे जहाँ तक दिख रहा है कि तुम्हारे अंदर गुस्सा काफ़ी ज़्यादा है, तुम्हारे अंदर गुस्सा काफ़ी ज़्यादा है और गुस्से में रह कर के तुम अपनी लाइफ को बर्बाद कर दोगे, ठीक। मैं तुमसे यही कहूँगी कि आ, तुम उसके लिए कोई ना कोई एक्शन लो, कोई ना कोई डिसीज़न लो, तुम, तुम्हें करना होगा, तुम्हें लेना होगा डिसीज़न। और जो भी करना है, जैसे भी करना है, तुम्हारे ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। मैं तुमसे यही कहूँगा कि तुम अपनी लाइफ में कभी भी गिरो नहीं, लाइफ को ऊपर उठाओ, ठीक है। लाइफ को कभी भी इस तरीके से मत जियो जिस तरीके से बोझ लगने लगे, है ना। तो लाइफ को अच्छे तरीके से जीने के लिए तुम्हारे अंदर स्ट्रेंथ होनी चाहिए, तुम्हारे अंदर पावर होनी चाहिए, ठीक। सो ये है आपकी रीडिंग, आज की रीडिंग। I hope reading आपके साथ resonate की होगी। resonate की है तो ज़रूर ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलते हैं फिर अगले रीडिंग में। Bye bye. Hello everyone, so आज हम जानने वाले हैं आपके सामने रखा ये गोमती चक्र ट्री, इसके बारे में, इसके क्या बेनिफिट्स हैं, क्या है ऐसा जो कि गोमती चक्र में है और इसे क्यों रखना चाहिए अपने घर में या अपने ऑफिस टेबल पे, ठीक। आप इसे डेकोरेशन के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ये अपना बेनिफिट देता रहेगा ऐसे भी। तो क्या बेनिफिट्स है इसके, ये मैं आपको आज बताने जा रही हूँ। सो, सबसे पहले तो गोमती चक्र, शास्त्रों में गोमती चक्र का बहुत महत्व है, आपको पता है। भगवान श्री कृष्ण के सुदर्शन चक्र का सूक्ष्म रूप स्वरूप माना गया है ये, ठीक। क्योंकि इस पे जो है यहाँ पे गोल गोल ये देख रहे हो आप लोग, I think कैमरे में नहीं दिख रहा है, बट अगर आप नॉर्मल गोमती चक्र देख रहे हो यहाँ पे दिख रहा है, है ना। ये क्या बना हुआ है, गोल गोल, है ना। तो यह पवित्र नदी गोमती नदी में प्राकृतिक रूप से पाया जाता है ये गोमती चक्र। और मान्यता ये है कि गोमती चक्र जो भी अपने घर में रखते हैं, जो जितने भी लोग रखते हैं, उनके घर सुख समृद्धि और माँ लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है। यानी कि माँ लक्ष्मी आपके घर पधारती हैं। और अभी आ रहा है दीपावली, है ना। तो दीपावली पे स्पेशली आप लोग इसे अपने घर में स्थापित करें और इसकी पूजा करें, जिससे आपको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट प्राप्त होगा इससे। ये जो गोमती चक्र ट्री है, इसको आप अपने पूजा स्थल में रख सकते हैं ताकि आप इसकी पूजा अच्छे तरीके से कर पाएँ। और देखो, गोमती चक्र ट्री का मतलब सिर्फ पूजा करने के लिए नहीं होता, सिर्फ सिर्फ सुख समृद्धि को आकर्षित करना नहीं होता, ये आपके रोगों से भी रक्षा करता है। यानी कि अगर आपको कोई बीमारी है या आपके घर में बहुत लोग बीमार पड़ते रहते हैं, है ना, तो उसमें भी ये हेल्प करता है आपके लिए ये गोमती चक्र ट्री, ठीक। और आप अगर बिजनेस करते हो, कोई भी बिजनेस है आपका, किसी भी प्रकार का बिजनेस है, तो आप इस गोमती चक्र ट्री को उस स्थान पे रख सकते हैं जहाँ पे आपका काउंटर है, यानी कि बिजनेस काउंटर, है ना। आप इसे जो है बेहतरीन शिक्षा के लिए यूज़ कर सकते हैं। यानी कि अगर आपका बच्चा पढ़ता नहीं है, उसका ध्यान नहीं रहता है, उसको याद नहीं रहता है, उसको पढ़ी हुई चीज़ें भूल जाता है बार बार, तो आप इस गोमती चक्र ट्री का यूज़ कीजिए, उसके टेबल पे रख दीजिए, देखिए कमाल क्या होता है। <laughs> इसके बहुत बहुत ज़्यादा जो है फ़ायदे हैं। और अगर आप हस्बैंड वाइफ के जीवन में भी काफ़ी ज़्यादा कलेश रहता है, काफ़ी ज़्यादा लड़ाई झगड़े होते रहते हैं, तो आप इसको, इस गोमती चक्र ट्री को भी रख सकते हैं अपने रूम में, अपने बेडरूम में, जिससे आप लोगों की हेल्प होगी, ठीक है। और गोमती चक्र ट्री रखने का मतलब यही है कि आपकी लाइफ में सुख समृद्धि तो आएगी ही आएगी, उससे कहीं कोई जाने वाला नहीं है। जो गोमती चक्र के बेनिफिट है ना, ये आपको बहुत ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा देखने को मिलते हैं। इस गोमती चक्र ट्री को आप लोग देखते होंगे कि मैंने हमेशा इसको टेबल पे रखा है, सामने रखती हूँ, ताकि लाइफ में जितनी भी मुश्किलें हैं, जो लोग बुरी नज़र से देखते हैं, उनकी नज़र जो है, नज़र दोष ख़त्म हो और मेरे जो काम है उस पर किसी का इफ़ेक्ट ना पड़े, ठीक है। तो इसके लिए मैं अपना ये गोमती चक्र मैं अपने टेबल पे रखती हूँ। वैसे ही आप अपने घर में रख सकते हैं सुख समृद्धि को प्राप्त करने के लिए। ये बहुत ही प्यारा पीस है, अगर आप लेना चाहते हैं ज़रूर लीजिए, ठीक। और इसको बुकिंग करने के लिए आप स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे आप लोग कांटेक्ट कर सकते हैं। सो बहुत ही जो है अच्छा पीस है ये, और ये आपके घर के वास्तु दोष को ठीक करता है। सबसे अच्छी बात है कि घर के वास्तु दोष को ठीक करता है ये, आपकी रोज़मर्रा ज़िंदगी को सही करता है, आपको निर्णय लेने की क्षमता मजबूत करता है। इसके क्या-क्या बेनिफिट्स मैं आपको बताऊं, बहुत सारे बेनिफिट्स हैं, बहुत ही अबंडेंस प्रॉस्पेरिटी को लेकर के ये आता है। ये गोमती चक्र काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद है। अगर आप इसे रखते हैं, आप इसकी बहुत अच्छे से देखभाल कीजिए, आप इसकी पूजा कीजिए, देखिए आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा करेगा। ये छोटा सा एक गोमती चक्र जो कि बहुत ही कम कीमत का है, आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा देगा। तो आप इसको कांटेक्ट कर सकते हैं दिए गए व्हाट्सअप नंबर पे लेने के लिए। और मिलते हैं फिर अगले किसी वीडियो में इसी तरीके के कुछ खास जानकारी के साथ। Bye bye.